तो राजस्थान में बहुत ही प्रसिद्ध है Kesariya chawal. तो आज हम बना रहे हैं Kesariya chawal, वो भी कढ़ाई में। तो जब हमें बहुत सारे चावल बनाने होते हैं तब हम Kesariya chawal बना सकते हैं। और बहुत बार क्या होते हैं, हमारे चावल हार्ड बन जाते हैं। तो आज सारी टिप्स के साथ हम Kesariya chawal बनाएंगे। नमस्ते, मैं Kalpana, Rasoi Sansar चैनल में आपका स्वागत है। तो चलिए आइए बनाते हैं।
तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि हमें चावल को पानी में उबाल कर तैयार कर लेना है और हमने पहले ही तैयार कर लिए थे ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। तो ये देखिए चावल बिल्कुल सॉफ्ट पड़ गए हैं और इसे हमने चलनी में डाल दिया था, ऊपर से ठंडा पानी डाल दिया और चावल ठंडे हो चुके हैं, यानी कि उन्हें पहले थोड़ा सा ठंडा ही कर लेना है। यानी बिल्कुल गरम-गरम चावल को हमें तड़का नहीं लगाना है। और अब इसकी सारी तैयारी कर लेते हैं। चावल हमने लगभग 400 ग्राम लिए थे, तो उसी हिसाब से हम चीनी लेंगे। तो थोड़ी सी कम चीनी ले सकते हैं आप उससे, मतलब आप जितने सूखे चावल उबाल रहे हो उसी हिसाब से चीनी पहले मेज़र कर सकते हैं, उसके बराबर ले सकते हैं। और थोड़ा कम मीठा खाना पसंद करते हैं तो कम चीनी ले सकते हैं। तो Kesariya chawal के लिए ड्राई फ्रूट तो चाहिए ही, तो हमने कुछ काजू ले लिए हैं, किशमिश ले लिए हैं और बादाम हमने थोड़े से ही लिए हैं। इसमें ज़्यादातर काजू और किशमिश ही डलते हैं। आप जो चाहें वो ड्राई फ्रूट ले सकते हैं। और उन्हें दो-दो टुकड़ों में कट कर लिया है और कुछ चार टुकड़ों में, तो आप जितने टुकड़े चाहें कर सकते हैं अच्छे लगने के लिए। और Kesariya chawal है तो केसर डालना तो बनता ही है, तो बहुत सारे केसर के धागे ले लिए हैं और हल्का सा पानी ले लिया है और इसे थोड़ा सा क्रश कर देंगे ताकि इसका कलर अच्छे से आ जाए, क्योंकि हमने इसे पहले भिगा कर नहीं रखा था और अगर पहले भिगा कर रखा हो तो ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है। इंस्टेंट ये अच्छा उपाय है केसर में कलर लाने का। और दो इलायची को कूटकर तैयार कर लिया है। अब Kesariya chawal में तड़का लगाने के लिए इसमें चाहिए घी, तो अब कढ़ाई में हमें डालना है घी, क्योंकि Rajasthani Kesariya chawal है तो घी डालना तो बनता है। तो हमने तीन चम्मच भर करके इसके अंदर घी डाल दिया है पहले। और अब ये ड्राई फ्रूट है वो घी में अच्छे से भुनेंगे। तो गैस को हमें बिल्कुल कम ही रखना है। तो सबसे पहले हमने बादाम डाला था, तो हल्का सा भुनने के बाद काजू डाला, क्योंकि बादाम को ज़्यादा टाइम लगता है और काजू को उससे कम। और जब ये दोनों भुन जाए तो लास्ट में हमने किशमिश डाल दिया है और किशमिश डालते ही भुनकर तैयार हो जाती है, अच्छे से फूल जाती है। तो अब इन्हें निकाल लेना है घी में से। तो बहुत सारे ड्राई फ्रूट हमने ले लिए हैं और थोड़ा सा घी हमने इसके अंदर और ऐड कर दिया है। और इसमें तड़का लगता है लौंग का, तो हमने पाँच से छः लौंग ली थी और एक चुटकी हल्दी। तो हल्दी घी में ही डालनी है ताकि उसमें कच्चेपन की स्मेल ना आए। और केसर वाला हमने कलर डाल दिया है, तो डालते ही इसके अंदर हमें डाल देना है चावल।
यानी घी में हल्दी और कलर डालने के बाद हमें चावल ऐड करना है। पहले हमें चीनी नहीं डालनी है, तो पहले हम चावल ही डालेंगे। स्टेप बाय स्टेप मैं जो जो चीज़ बता रही हूँ आप वही डालें, तभी हमारे चावल अच्छे बनेंगे। तो चावल डाल दिए और इसके ऊपर हमें चीनी ऐड कर लेनी है। अगर आप चीनी पहले डालेंगे ना तो चीनी बिल्कुल हार्ड हो जाएगी। चीनी डालते ही हमें गैस को फुल कर लेना है और बस अब इसे अच्छे से मिक्स करना है। लेकिन ध्यान रहे तले में चावल लगने नहीं चाहिए। और जैसे जैसे ये गर्म होंगे चीनी पिघल कर अपना पानी छोड़ेगी। तो हम इसे चलाते जाते हैं और सोचते हैं जब तक चीनी सूख न जाए तब तक ये हमारे चावल तैयार नहीं होंगे, क्योंकि चीनी बहुत सारा पानी छोड़ देती है। लेकिन हमें ऐसा नहीं करना है, हमें चलाते रहना है। और जब चीनी बहुत सारा पानी छोड़ दे तब उसके बाद हमें दो से तीन मिनट तक ही चलाना है, क्योंकि हम इसे ज़्यादा देर तक पकाएंगे तो ये चीनी पक जाएगी और हमारे चावल हार्ड बन जाएंगे। यानी कि चावल जो हार्ड से बनते हैं उसका यही तरीका है कि आपने उसे कितनी देर पकाया है। तो हमें थोड़ा सा इसे कम ही पकाना है चीनी को, यानी थोड़ा-थोड़ा चीनी का पानी रहे तब हमें गैस को बंद कर देना है। और जब ये ठंडे होते हैं तो ये अपने आप सही हो जाते हैं, क्योंकि जो चीनी का पानी है वो चावल ऑब्ज़र्व कर लेता है। और हमने इसके अंदर इलायची पाउडर डाल दिया है और ऊपर से हम इसके अंदर डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स। और कुछ ड्राई फ्रूट हमने रख लिए हैं ऊपर से गार्निश करने के लिए और गैस को हमने बंद कर दिया है। तो आप इसे थोड़ी सी देर ऐसे ही छोड़ सकते हैं और उसके बाद सर्व कर सकते हैं, ताकि जो चीनी का पानी थोड़ा-थोड़ा बचा है वो चावल ऑब्ज़र्व कर ले। और ये देखिए चावल बिल्कुल अच्छे से तैयार हो गए हैं और बिल्कुल सॉफ्ट चावल बने हैं, आपको देखने से ही पता चल रहा होगा। तो अगर आप ये सारी टिप्स फॉलो करेंगे तो बहुत ही अच्छे Kesariya chawal बनकर तैयार होंगे आपके। तो आप भी इस तरीके से Kesariya chawal ज़रूर बनाकर देखिए। वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अपने अनुभव Rasoi Sansar पर ज़रूर कमेंट्स कीजिए। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। Bye bye.